हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं pawan infotech चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा, यदि आपके पास जियो का राउटर हो और उसका पासवर्ड भूल गए हो तो भी बिना पासवर्ड का किसी भी पीसी में इंटरनेट को कैसे एक्सेस करें। दोस्तों, इसके पिछले वाले वीडियो में हमने बताया था कि अगर जो आपने मार्केट से जियो का राउटर परचेज किया हुआ है और उसमें पासवर्ड है तो उस पासवर्ड को कैसे पता करें और किसी भी पीसी या मोबाइल में कनेक्ट करके कैसे एक्सेस करें। लेकिन कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि आपके पास जियो का राउटर या किसी अन्य कंपनी का किसी का भी राउटर जब आपके पास उपलब्ध होता है और उसे ऑन करके अपने मोबाइल या पीसी में कनेक्ट करना चाहते हैं तो उसमें पासवर्ड दिखाई देने लगता है और आपको पता ही नहीं होता है कि इसका पासवर्ड क्या है या फिर पासवर्ड वो चेंज कर दिया होता है और आपको पता नहीं होता है। तो उस अवस्था में अपने लैपटॉप कंप्यूटर या डेस्कटॉप कंप्यूटर में इंटरनेट कैसे एक्सेस करें जियो फाई राउटर की मदद से, तो चलिए शुरू करते हैं। इंटरनेट के लास्ट वीडियो में हमने आपको बताया था कि जियो राउटर के सबसे ऊपर अगर जो आप देखें तो यहाँ पे पावर बटन होता है, जिसे जैसे ही आप प्रेस करते हैं पाँच सेकंड तक तो यह चालू हो जाता है। जैसा कि अभी देखें यहाँ चालू हो रहा है। लेकिन दोस्तों, इसमें कुछ और भी तकनीकी जानकारी का होना आपके पास बहुत ज़रूरी है। यदि यह जियो का राउटर ऑन हो और उस अवस्था में जो चार्जर आपको मिला हुआ है उसका यूएसबी Cable इसे लगाकर यदि आप पीसी में लगाते हैं तो वह डायरेक्ट इंटरनेट से कनेक्ट कर लेगा। अभी इसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। ये वीडियो उसी बेस पर है कि अगर जो इसका पासवर्ड भूल गए हैं या पासवर्ड किन्हीं भी कारणों से पासवर्ड भूल गए हैं तो लैपटॉप कंप्यूटर हो या डेस्कटॉप कंप्यूटर हो, आप इसका उपयोग कर सकते हैं। लेकिन साथ ही साथ यह भी जानना ज़रूरी है कि अगर जो यह बंद हो तो इसका रिजल्ट क्या मिलेगा। तो चलिए सबसे पहले हम इसे बंद कर देते हैं। बंद करने के लिए हमने लास्ट वीडियो में बताया था कि इसे पाँच सेकंड के लिए दबाए रखें और जैसे ही पाँच सेकंड तक दबाए रखते हैं तो थोड़ी देर में यह ऑफ हो जाता है, जैसा कि आप देखें। अब ये सोच रहे हैं हो सकता हो लाइट ऑफ हो गया हो, तो चेक करना हो तो बस सिंपली एक बार इसे प्रेस करके चेक करें। अगर जो लाइट जला तो समझें कि ऑन है और अगर जो ऑन नहीं है तो ये लाइट नहीं जलेगा, यानी कि यह बंद है। तो बंद होने की दशा में किसी भी एडाप्टर में अगर जो यूएसबी पोर्ट को लगाते हैं या कंप्यूटर, लैपटॉप, फोर व्हीलर या कहीं पर भी जहां पर भी ये एडजस्ट हो जाता है तो उस अवस्था में सिर्फ चार्ज होगा, उसमें ये इंटरनेट एक्सेस नहीं करेगा। तो चलिए इसका लाइव सेशन हम देख लेते हैं, इसे कंप्यूटर से कैसे जोड़ते हैं और इसका उपयोग कैसे करते हैं। तो आप सीधे चलेंगे हम अपने डेस्कटॉप पीसी पर या फिर लैपटॉप पीसी पर। सबसे पहले दोस्तों इस यूएसबी Cable के आर डी पैंतीस सॉकेट को अपने जियो फाई के चार्जिंग सॉकेट में लगा दें। जैसा कि आप देख रहे हैं, हमने इसे लगा दिया है। और एक बार चेक कर लेते हैं कि यह चालू अवस्था में है कि नहीं। देखें, यह चालू नहीं है। तो अब दूसरे सिरे को, जो कि यूएसबी पोर्ट है, इसे कंप्यूटर के यूएसबी पोर्ट में लगा दें। जैसे ही इसे कंप्यूटर के यूएसबी पोर्ट में लगाते हैं या फिर अडाप्टर में, तो देखें यहाँ पे बैटरी स्टेटस यहाँ पे डिस्प्ले होने लगा है कि आपकी बैटरी चार्ज हो रही है और बाकी जियो फाई राउटर में कहीं पर भी कोई भी एक्टिविटी नज़र नहीं आ रही है। तो इस अवस्था में भी आप चाहें तो इसे ऑन कर सकते हैं या फिर ऑन करके लगाते हैं तो क्या इफेक्ट पड़ता है आपके कंप्यूटर पे। फिलहाल यह देख लेते हैं कि अभी कंप्यूटर में क्या प्रभाव पड़ रहा है। तो दोस्तों एक बार अपने पीसी पर आकर हम देख लेते हैं। अरे ये क्या, इस पीसी में तो वाईफाई का ड्राइवर इंस्टॉल ही नहीं है, तो इसे कैसे हम एक्सेस कर पाएंगे? क्योंकि पिछले वीडियो में हमने बताया था आपको कि जिस कंप्यूटर में वाईफाई का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो तो उसमें ही हम जियो वाईफाई राउटर का उपयोग कर सकते हैं। या ये भी हमने बताया था उसके पहले वाले वीडियो में कि किसी भी कंप्यूटर में जिसमें आज तक आपने वाईफाई नहीं एक्सेस किया है उसमें भी अलग से वाईफाई डोंगल का उपयोग करके आप हॉटस्पॉट और वाईफाई का उपयोग कर सकते हैं। तो फिलहाल ये तो हमारे सामने एक समस्या आ गई, इस कंप्यूटर में तो वाईफाई है ही नहीं। तो खैर कोई बात नहीं, ये वीडियो का तो मेन मोटिव यही है कि वाईफाई राउटर का पासवर्ड भी ना पता हो और साथ ही साथ आपके डेस्कटॉप पीसी या लैपटॉप पीसी में वाईफाई इनेबल ना हो या फिर उसका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल ना हो। तो ये वीडियो और भी मज़ेदार होने वाला है, तो कंटिन्यू बने रहिए। वीडियो को अभी क्विट बिल्कुल मत कीजिएगा क्योंकि जो सीखना है वो अब हम सीखेंगे। तो सबसे पहले हम इसे यहाँ से इजेक्ट कर दे रहे हैं, it means कि इसे कंप्यूटर से हम डिस्कनेक्ट कर दे रहे हैं। दोस्तों ये ख्यालात बिल्कुल मत लाइएगा दिमाग के अंदर कि इस केबल को लगाए हुए भी चालू कर सकते हैं, तो जी हाँ, लेकिन सावधानी बरतनी बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए अब इसे एक बार हम ऑन कर लें। ऑन करने के लिए हमने बताया था कि पावर बटन को आपको ओनली फाइव सेकेंड के लिए प्रेस करना है, मतलब कि उसे आपको दबा के रखना है। तो चलिए इसे हम दबाए रख रहे हैं। जैसे इसे दबाएं तो यहाँ पे देखें लाइट जलना शुरू हो गया है और पावर बटन भी थोड़ा सा ब्लिंक कर रहा है। तो इस अवस्था में यह पता लग रहा है कि यह जियो फाई शुरू हो रहा है। तो चलिए वेट करते हैं, क्योंकि हमने लाइट के इंडिकेशन से बताया था कि यह नेटवर्क सर्च कर रहा है या फिर नेटवर्क में है कि नहीं, तो यहाँ पे पता लगता है। तो इसे चालू होने में, इसे कॉन्फ़िगर होने में पाँच से दस सेकेंड, एक मिनट भी लग सकता है। तो इसे हम रख देते हैं या फिर अगला स्टेप तब तक हम दोहराते हैं, जैसा कि अभी हमने इसे चार्जिंग करते वक्त बताया था। तो चलिए आर डी पैंतीस को इसके चार्जिंग सॉकेट में लगा लेते हैं।
तो देखें हमने इसे चार्जिंग सॉकेट में लगा दिया। अब दूसरा सिरा यूएसबी अपने कंप्यूटर डेस्कटॉप पीसी या कंप्यूटर लैपटॉप पीसी के यूएसबी पोर्ट में लगा दें। हमने इसे लगा दिया। जैसे ही कंप्यूटर में लगाते हैं तो कंप्यूटर के नोटिफिकेशन एरिया में देखते हैं तो यहाँ पे दिखाई देने लगता है इंस्टॉलिंग डिवाइस ड्राइवर, और थोड़ी ही देर में इसके अंतर्गत मौजूद ड्राइवर को आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल कर दिया जाता है। और साथ ही साथ देखें तो नोटिफिकेशन एरिया में जहां पे यह नोटिफाई किया जाता है कि आपके कंप्यूटर में इंटरनेट एक्सेस हो रहा है कि नहीं, तो वहां पे एक क्रॉस बटन दिखाया जाता है पीसी के ऊपर, जो कि अब पूर्णतः हट चुका है और वहां पे एक फ्रेश पीसी का शेप या सिंबल नज़र आ रहा है। इसका अर्थ यह है कि आप बखूबी इस जियो फाई और इस केबल की मदद से आप अपने पीसी में इंटरनेट का उपयोग कर पा रहे हैं। लेकिन इसे कंप्लीट रूप से समझने के लिए हमें एक ब्राउजर ओपन करके चेक करना होगा। It means कि सर्फिंग करनी होगी, कुछ डाउनलोड करना होगा या फिर सर्चिंग करना होगा या फिर ब्राउजिंग करना होगा। तो उसके लिए आपके कंप्यूटर में मौजूद होना चाहिए कोई भी ब्राउजर। इसके नेक्स्ट लेक्चर में मैं ब्राउजर के बारे में बताऊंगा कि कंप्यूटर में जब पहली बार विंडोज इंस्टॉल होता है तो कौन सा ब्राउज़र मौजूद होता है और कौन सा ब्राउज़र हमारे लिए सेफ होता है और कौन से ब्राउज़र पे हमें काम करना चाहिए या फिर कौन सा ब्राउज़र सबसे तेज़ होता है। तो फिलहाल हमारे पीसी में गूगल क्रोम ब्राउज़र है, इसे मैंने क्लिक कर ओपन कर दिया है। इसे जैसे ही क्लिक करते हैं तो यह आपके कंप्यूटर लैपटॉप स्क्रीन पर या मॉनिटर स्क्रीन पर अपने होम पेज के साथ खुलकर आ जाता है। तो यहाँ पे हम गूगल गूगल सर्च इंजन को कॉल करेंगे। जैसे हमने गूगल सर्च इंजन को कॉल किया तो देखें यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड टॉप पर कि यहाँ पे सर्च होना प्रारंभ हो गया है। यह डिपेंड करता है आपके कंप्यूटर के स्पीड पर और साथ ही साथ आपके मोबाइल या आपके सिम कार्ड पर जीपीआरएस की डेटा पैक के स्पीड पर कि इस कंप्यूटर में इंटरनेट कितनी तेजी से एक्सेस हो रहा है। तो देखें यहाँ पर गूगल का होम पेज खुलकर आ गया है, लेकिन आपके जहन में ये सवाल आ रहा है कि ये तो पहले से था, हो सकता हो कि ऑटो कनेक्टेड हो, लगाते ही आ गया हो। तो उसके लिए यहाँ पे आप नया टैब ले लें और नए टैब में टाइप करें W W W dot Google dot com और एंटर कर दें। लेकिन यह प्रक्रिया आपको लंबी नजर आ रही हो तो सिंपल दोस्तों आपको टाइप करना है मोजिला फायरफॉक्स या किसी भी ब्राउजर के एड्रेस बार में गूगल, जिसके लिए G double O G L E type करना है और सी टी आर एल बटन के साथ इंटर बटन को प्रेस कर देना है। जैसे ही प्रेस कर देते हैं तो सीधे ही आपको रीडायरेक्ट कर दिया जाता है गूगल की होम पेज पर। और यहाँ पर देखें पैटर्न बटन नजर आ रहा है, तो इसे क्लिक कर हम यूट्यूब पे चलेंगे। तो इसे क्लिक करते ही देखें यहाँ पर यह ब्राउज होकर आ गया है। तो यहाँ पे यूट्यूब ऐप को क्लिक कर देना है। चलिए हमने इसे क्लिक कर दिया। इसे क्लिक करते ही पुनः गूगल से यूट्यूब की ऑफिशियल वेबसाइट पर रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा, it means refer कर दिया जाएगा। यहाँ थोड़ी देर इंतजार करना होगा क्योंकि ये अभी तक प्रतीत हो रहा है कि इंटरनेट की स्पीड थोड़ी सी कम है, तो यहाँ थोड़ा सा इंतजार करते हैं।
तो यहाँ पर देखें दोस्तों, YouTube का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो गया है और यहाँ पे हम सर्च कर ले रहे हैं ये एक चैनल का नाम। तो अपने ही चैनल का नाम सर्च कर ले रहे हैं, pawan info tech और इंटर। जैसे हमने टाइप करके एंटर किया तो देखिए यहाँ पे pawan infotech चैनल आ गया है और यहाँ पर अगर जो आपके भी कंप्यूटर में या मोबाइल में रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है तो इसे आप क्लिक कर या टैप कर इसे ग्रे कलर में कर लें और साइड में बने हुए बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। तो इसमें कोई भी वीडियो अगर जो आपको डिस्प्ले हो रही है तो उसे क्लिक करके आप प्ले करके चेक कर लें, क्योंकि मैं भी एक वीडियो प्ले करके आपको दिखा दे रहा हूँ। जैसे कि एक वीडियो अभी पब्लिश हुई थी गणित बिल्कुल शुरू से, तो इसे ही मैं क्लिक करके प्ले कर दे रहा हूँ। तो मैंने इसे क्लिक किया और देखें यूट्यूब की जो प्लेयर जो होती है उस प्लेयर में यह वीडियो प्ले होने के लिए तैयार है। क्योंकि दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले ही मैंने बता दिया था कि इंटरनेट की जो जीपीआरएस डेटा है सिम कार्ड पर थोड़ी सी स्लो है या फिर नेटवर्क की कनेक्टिविटी कम है, इसलिए यह स्लो गति से चल रहा है। तो ऐसा नहीं है कि इंटरनेट एक्सेस नहीं हो रहा है, चल रहा है, लेकिन थोड़ा सा स्लो है, तभी तो ये प्लेयर आ गया, वरना इंटरनेट एक्सेस नहीं हो पाता।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं फिरोज और आप देख रहे हैं पवन इन्फोटेक चैनल।
तो देखें वीडियो प्ले हो गया है और ये वीडियो बखूबी चल रहा है।
साथियों।
तो चलिए अब इसे हम क्लोज कर दे रहे हैं।
तो इसे क्लोज कर लेते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों आज के वीडियो में हमने सीखा कि जियो फाई राउटर का उपयोग कर जियो फाई राउटर के अंतर्गत अगर जो पासवर्ड लगा हो और पासवर्ड नहीं पता हो या किसी ने नहीं बताया आपके पास हो, तो किसी भी लैपटॉप या डेस्कटॉप में उसे यूएसबी Cable की मदद से कनेक्ट कर इंटरनेट को कैसे एक्सेस करें। दोस्तों इंटरनेट का हमने पांच वीडियो बनाया है और इंटरनेट को कंप्यूटर में एक्सेस करने के पांच तरीके बताए हैं। सबसे पहले वीडियो में हमने बताया था कि वाईमैक्स कनेक्शन कैसे लें और वाईमैक्स कनेक्शन के द्वारा अपने पीसी में इंटरनेट कैसे एक्सेस करें। उसके बाद हमने आपको बताया था यूएसबी टेथरिंग का उपयोग कर यदि आपके पास स्मार्टफोन है तो उससे इंटरनेट कैसे एक्सेस करें। उसके बाद हमने बताया था कि वाईफाई की मदद से अपने मोबाइल के हॉटस्पॉट का उपयोग कर इंटरनेट कैसे एक्सेस करें। और उसके नेक्स्ट वीडियो में हमने बताया था कि नेट सेटर का उपयोग कर अपने पीसी में इंटरनेट कैसे एक्सेस करें। और ये इंटरनेट कंप्यूटर में इंटरनेट चलाने का यह आखिरी वीडियो है जिसमें हमने बताया है कि जियो फाई राउटर का उपयोग करके वाईफाई और केबल की मदद से इंटरनेट कैसे एक्सेस करते हैं। तो दोस्तों इन पांचों वीडियो को यदि आप देख लेते हैं तो मैं गारंटी देता हूं कि कंप्यूटर में इंटरनेट एक्सेस करना आपको बखूबी आ जाएगा। और इससे बेहतरीन तरीका और कोई तरीका नहीं होता है कि जिसकी मदद से कंप्यूटर में इंटरनेट एक्सेस किया जाए। तो उम्मीद करते हैं कि ये पांचों वीडियो आपने देखा होगा, नहीं देखा होगा तो अभी जरूर देखें। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सभी वीडियो को देखने का लिंक है, उसे क्लिक करके बखूबी देख लें और इंटरनेट के महारथी बन जाएं। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आता है तो लाइक बटन को जरूर प्रेस करें और वीडियो को अन्य लोगों को भी शेयर करें, उन्हें भी ये पांचों तरीके आ जाए। और चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, तो जो रेड बटन में सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसे प्रेस करके उसे ग्रे कलर में कर दें और साइड में आए हुए बेल आइकन को क्लिक कर दो कान के जैसे जो आ रहा है ऑल नोटिफिकेशन उसे ज़रूर ऑन कर लें। इससे होगा क्या कि भविष्य में जैसे ही मैं कोई नई वीडियो बनाऊंगा तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी और आप सबसे पहले देख पाएंगे और सबसे ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।